तो प्रभात बच्चों, मैं सरस्वती उनियाल, सहायक अध्यापिका, राजकीय आदर्श प्राथमिक विद्यालय, डाकपत्थर, विकासनगर, देहरादून से। बच्चों, आज मैं आपके लिए बहुत सारी सब्जी और फल लेकर के आई हूँ और ये सब मैंने मिला करके रखे हैं और हम इनका क्या करेंगे, नाम सीखेंगे संस्कृत में। हिंदी में तो आपको मालूम है ना, जैसे प्याज है तो इसको क्या कहते हैं, प्याज कहते हैं, लेकिन संस्कृत में पलांडू। तो ऐसे ही हर एक सब्जी, हर एक फल का नाम है संस्कृत में लिखा हुआ है, तो हम सीखते हैं। चलो, तो जैसे भिंडी है, ये बच्चों को बहुत पसंद होती है ना भिंडी की सब्जी। तो भिंडी को हम संस्कृत में क्या कहेंगे, भिंडकम। ये क्या है, अक्षोटकम। हमारे घरों में होते हैं, गांव से भी आते हैं, बाजार से भी लाते हैं हम ना। तो ये क्या है, अक्षोटकम, अखरोट। मरीचः मिर्च। मूलकम मूली। आर्द्रकम, आर्द्रकम मीन्स अदरक। अदरक की चाय पीते हैं ना, और सब्जी में भी डालते हैं, स्वादिष्ट होता है, सुस्वादु होता है। यह क्या है, दाडिमम। दाडिमम मीन्स अनार। और अनार बहुत ही पौष्टिक होता है और अनार को खाने से खून बढ़ता है, तो हमें अनार खाना चाहिए। और ये क्या है, पहचानो, मतुलुंगम, मौसमी है ना। जब बीमार होते हैं तो हम मौसमी का जूस देते हैं, और वैसे भी हमें मौसमी का जूस पीना चाहिए, मौसमी खानी चाहिए। हर चीज़, सारे फल सब्जी जो हैं हमें सब खाने चाहिए, उससे हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है। तो ये मतुलुंगम है मौसमी, ये सीताफलम कद्दू, अलाबू लौकी और जम्बीरम कागजी नींबू। देखा आपने ये कागजी नींबू, और इसका भी हमें रस पीना चाहिए पानी में डालकर और सब्जियों में डालकर। ये क्या है, आलू कम, सब्जियों का राजा आलू, और बच्चों को बहुत पसंद होता है आलू, तो आलू कम मीन्स आलू। मधु करकटी पपीता। वृंताकम, क्या नाम है इसका, वृंताकम माने टमाटर, लाल लाल टमाटर देखो है ना। और ये भी हमारे यहाँ सब्जियों का बहुत स्वाद बढ़ाता है, तो हम दाल सब्जी हर चीज़ में डालते हैं। और इसको तो आप जानते ही हैं, प्लांडू प्याज। तो ये हमारे पास सब्जियां हैं जिनका हमने नाम संस्कृत में देखा। अब हमें क्या करना है बच्चों, इन सब्जियों के और फलों को अलग-अलग छांटना है। तो यहाँ पर हम फलानी, अब जब एक फल होता है उसको हम फलम कहते हैं, लेकिन हमारे पास तो ज़्यादा फल हैं, ज़्यादा सब्जी हैं, तो ये बहुवचन में फलानी और शाकानी होगा। जैसे एक लड़का होता है तो लड़का बोलते हैं, ज़्यादा बहुवचन में होंगे तो लड़के बोलते हैं ना। तो ऐसे ही फल ज़्यादा हैं तो फलानी, सब्जी ज़्यादा हैं तो शाकानी। तो हम इनके नाम लिखेंगे यहाँ पर फलों के छांट करके इसमें से, और सब्जियों को अलग छांट के लिख लेंगे और उनके नाम, रंगों के नाम लिख लेंगे इसके आगे। वर्णा, वर्णा मीन्स रंग। तो जैसे ये भिंडकम है तो ये भिंडकम क्या है? फल है कि सब्ज़ी है? ये सब्ज़ी है तो हम यहाँ पर भिंडकम लिखेंगे और इसके आगे इसका रंग लिख देंगे। कैसा है इसका रंग? हरितम। समझ गए ना? फिर अगर हमने लिया अक्षोटकम तो ये अक्षोटकम होगा, यहाँ पर हम अक्षोटकम लिखेंगे। संभव हो तो हम पिक्चर भी बना सकते हैं छोटी छोटी उनके साथ में। तो अक्षोटकम का रंग कैसा है? श्याव। तो श्यावम है इसका रंग, श्याव, है ना? श्याव मीन्स भूरा रंग होता है। और फिर ये प्लांडू है, प्लांडू क्या है? ये सब्ज़ी है तो हम इसे साकानी के आगे रखेंगे। और इसका रंग कैसा है? रक्तम तो हम इसका रंग रक्तम लगा देंगे। फिर ऐसे ही हमारे पास और हैं, जैसे ये वृंतांकम है, ये भी सब्ज़ी में आ जाएगा और इसका रंग भी रक्तम आ जाएगा ऐसे। और जो हरा पीला मिक्स है तो इसका मधुकर कटी पपीता हरा पीला है तो इसके आगे हम हरा पीला लिखेंगे। लौकी हरी है तो हम हरितम लिखेंगे इसके साथ में। और जो लहसुन सफ़ेद है तो इसके साथ हम श्वेतम लिखेंगे। और जो क्या बोलते हैं इसको, ये मतुलुंगम मौसमी भी हरी पीली है तो हरितम पीतम लिखेंगे हम उसके साथ में। अब देखो जम्बीरम इतनी छोटी प्यारी सी जम्बीरम कागज़ी नींबू पीतम है तो हम इसके आगे पीतम लिखेंगे। मूलकम कैसा है? श्वेतम तो इसका नंबर हम श्वेत लिखेंगे। मरीचा हरी है तो इसके आगे हम हरितम लिख देंगे। और जो कद्दू है देखो हरितम पीतम है, हरा पीला लिख देंगे। तो ऐसा हमें यहाँ पर बनाना है, ठीक है। तो ये आपके लिए काम है और इनके पिक्चर भी बनाना साथ में। तो एक एक पेज में तो आप इस तरह से कर लोगे और दूसरे पेज में इनका पिक्चर बना लेना, हिंदी में नाम लिख लेना और हिंदी में ही रंग लिख लेना। ऐसे ही सारणी आपकी दूसरी तरफ दूसरे पेज में भी बन जाएगी। तो एक तरफ फल का नाम, एक तरफ सब्जी का नाम और फिर उसका रंग छांट करके जो फल है जो सब्जी है ना, तो ऐसे कर लेना आप। धन्यवाद। बस ध्यान रखना कि जैसे यहाँ पर साग भिंडी कम आ गई ना, तो भिंडकम के आगे ये हो गया, तो अब इसके बाद फलानी इसके अगली लाइन में आएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ लिखेंगे तो यहाँ तो हम कैसे लिखेंगे, यहाँ तो आगे की लाइन भरी हुई है, तो हम उसको एक लाइन छोड़ करके फिर लिखेंगे ताकि इसका नाम फिर यहाँ पर आ जाए और यहाँ पर इसका रंग भी आ जाए। ऐसे ध्यान से करना है। धन्यवाद बच्चों।